काफ़ी सारे दोस्तों के मुझे मैसेज आते हैं फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे और नीचे कमेंट करके मुझसे ये पूछते हैं कि हमने फ्रिज के अंदर सब कुछ कर लिया, वैक्यूम कर लिया, सेल्फ वैक्यूम कर लिया और दूसरे कंप्रेसर से भी वैक्यूम करके देख लिया, जब भी हम उसमें गैस डालते हैं वैक्यूम करने के बाद में तो वो गैस minus में चली जाती है और जब हम उसमें minus में गई हुई गैस को एक्स्ट्रा डालने की कोशिश करते हैं तो वो दस पी एस I तक तो आ जाता है, लेकिन कंडेंसर बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है और कंप्रेसर भी बहुत ज़्यादा गर्म होता है, लेकिन कूलिंग नहीं आती। और कई बार कूलिंग तो सक्शन लाइन के ऊपर आ जाती है लेकिन फ्रीजर में कूलिंग नहीं आती। और उसका स्टैंडिंग प्रेशर जब देखते हैं तो सौ से ऊपर का स्टैंडिंग प्रेशर हमको वहाँ पे देखने को मिलता है। समस्या तो बहुत बड़ी है, तो आज मैं बताऊंगा इसी का समाधान।
T N T Hindi tech.
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राजेंद्र सिंह अरोड़ा और टी एन टी हिंदी टेक में आप सबका स्वागत है और topic of the day episode thirteen में भी आप सबका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, सब कुछ कर लिया, फ्रिज के अंदर वैक्यूम कर लिया, सेल्फ वैक्यूम कर लिया, दूसरे कंप्रेसर से वैक्यूम कर लिया, वैक्यूम पंप से भी वैक्यूम कर लिया, फिर भी गैस डालते समय गैस minus में चली जाती है। यही चीज़ स्प्लिट ए सी और विंडो ए सी में भी होती है। आप में से कई ऐसे दोस्त होंगे जिन्होंने ये प्रॉब्लम फेस की होगी स्प्लिट ए सी में, विंडो ए सी में भी, और फ्रिज के अंदर तो ये प्रॉब्लम कई बार आ जाती है और अक्सर ये प्रॉब्लम फ्रिज के अंदर ही सबसे ज़्यादा आती है। और इस चीज़ के बारे में जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो आपके ए सी के ऊपर भी लागू होती है और ए सी के अंदर भी वही टेक्निक इस्तेमाल करनी है जो मैं आपको टेक्निक बताने वाला हूँ। इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के सिर्फ दो ही तरीके हैं। पहला तरीका यह है कि आप किसी फ्रिज में या ए सी में अगर गैस डाल रहे हैं तो उसे सबसे पहले नाइट्रोजन से फ्लश कर लीजिए, दो तीन बार उसे नाइट्रोजन डाल डाल के फ्लश कर लीजिए और उसके बाद उसे वैक्यूम करके फिर उसमें गैस डालिए, तो आपकी ये जो समस्या है ये सॉल्व हो जाएगी। दूसरा तरीका है ये वाला। तो देखिए, बिल्कुल सिंपल सी ट्रिक है। अगर इस तरह से आपके भी फ्रिज में आप गैस डाल रहे हैं और उसका बैक प्रेशर minus में चला जाता है, जीरो से नीचे चला जाता है, जो कि आपको यहाँ नज़र आ रहा है, तो आपको कुछ नहीं करना है, बिल्कुल सिंपल सी ट्रिक है। आपको जाना है कूलिंग कॉइल के पास में, आपका सिंगल डोर का फ्रिज हो या डबल डोर का हो या स्प्लिट ए सी हो या विंडो ए सी हो, उसके पास जाना है कूलिंग कॉइल के पास में और वहाँ पे ब्रेजिंग टॉर्च को लेके जाना है और ब्रेजिंग टॉर्च को चालू करके और फ्रिज को वैक्यूम पे लगा के, देखिए वैक्यूम चालू रहनी चाहिए जिस समय आप ये करें, जैसे यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो आपको फ्रिज की कूलिंग कॉइल के पास जाना है और उसके ऊपर ये ब्रेजिंग टॉर्च को चालू करके हल्के हल्के घुमा देना है, मतलब कि कूलिंग कॉइल को आपको गर्म कर देना है। कूलिंग कॉइल को गर्म होने से क्या होगा, कूलिंग कॉइल को गर्म होने से जो इसके अंदर का मॉइस्चर है, जो इसके अंदर की ठंडक है, वह वैक्यूम के ज़रिए बाहर निकल जाएगी गर्म होकर के, क्योंकि कूलिंग कॉइल ठंडा रहता है, इस वजह से इसके अंदर की जो मॉइस्चर है वो वैसे के वैसे रह जाती है और आप इसे वैक्यूम कर देते हो, आपका जो वैक्यूम में गेज मीटर में जो सुई है वो आपको माइनस में दिखा देती है, लेकिन वो वैक्यूम हो तो जाता है, लेकिन जब आप उसमें जब गैस डालते हैं तो गैस आपकी कैपिलरी के ज़रिए कूलिंग कॉइल के पास में आकर के रुक जाती है, क्योंकि मॉइस्चर उसे रोक देता है, वहाँ पे आकर के वो जम जाती है, जिसके वजह से आपको जो बैक प्रेशर है वो माइनस में दिखाने लगता है। तो यही चीज़ होता है। अगर आपको यकीन ना है तो आप ये ट्रिक इस्तेमाल करके देख सकते हैं जो मैं बता रहा हूँ। ये करने से पहले आप एक बार वैक्यूम करके गैस डाल के देखिए, अगर आपके साथ ऐसा हो रहा है तो आप कूलिंग कॉइल के पास जा कर के देखिए कि गैस किस तरह से अटकती है। हालांकि ये चीज़ मैंने इससे पहले एक वीडियो में बताया था और मुझे ये नहीं पता कि मैंने वो कौन से वीडियो में बताया था, वरना मैं आपकी उसकी लिंक ऊपर आई बटन पे दे देता और शायद आप में से कई दोस्त इसके बारे में जानते भी होंगे। तो ये बिल्कुल सिंपल सी और बिल्कुल सरल सी ट्रिक है कि आपको कूलिंग कॉइल को गर्म करना है और इतना गर्म करना है जितना कि आप उसे हाथ लगा सको। इतना गर्म नहीं करना कि आपका जो प्लास्टिक है आसपास का या थर्माकोल लग रहा है वो ख़राब हो जाए या पिघल जाए, इतना गर्म नहीं करना, बिल्कुल हल्का गर्म करना है। या आप भगो एक भगोने में पानी गर्म करके वो पूरा भगोना इसमें रख सकते हो और फ्रिज को बंद कर दो, ताकि वो जो गर्म भाप है वो कूलिंग कॉइल के ऊपर जाए और कूलिंग कॉइल उससे गर्म हो जाए और आपका जो वैक्यूम पे जो कंप्रेसर लगा रखा है उसके ज़रिए मॉइस्चर बाहर निकल जाए, वैक्यूम के ज़रिए मॉइस्चर बाहर निकल जाए। तो यही हमें करना है और उसके बाद में जब आप इसमें गैस डालेंगे तो आपकी गैस माइनस में नहीं जाएगी, फिर आपको बैक प्रेशर नज़र आएगा और आपका जो फ्रिज है वो ठंडा होने लग जाएगा। सिर्फ सिंपल सी और सरल ट्रिक है ये। तो देखा दोस्तों यहाँ पे कितना सरल और बिल्कुल इजी तरीका मैंने आपको बताया, बिना नाइट्रोजन के इस तरह से आप इसे कर सकते हो। अब काफ़ी सारे लोग इसमें ये पूछेंगे कि अगर हम इसे गर्म कर देंगे तो अंदर की तरफ से पसीना आ जाएंगे और पानी आ जाएगा, नमी आ जाएगी। तो देखिए ऐसा कुछ भी नहीं होता, मैंने करके देख लिया है और मैं कर भी रहा हूँ, क्योंकि ये कई बार बारिश के मौसम में जब हम इसमें गैस डालते हैं तो इस तरह की प्रॉब्लम आती है और कई बार हम सर्दियों में गैस डालते हैं तब भी इस तरह की प्रॉब्लम आ जाती है और ये सबके साथ ही आती है, ये मेरे साथ भी आती है, ये आप में से कई लोगों के साथ भी आती है। तो इसका यही समाधान है। और वैक्यूम आपको सेल्फ वैक्यूम नहीं करना है, आपको किसी दूसरे कंप्रेसर से या वैक्यूम पंप से ही वैक्यूम करना है। आपको हमें ये ध्यान रखना है कि जब आप वैक्यूम करो तो उस समय आपको कूलिंग कॉइल के ऊपर ब्रेजिंग टॉर्च घुमानी है या उसे किसी भी तरह से आपको गर्म करना है। तो उम्मीद है आपको यहाँ पे सारी चीज़ें समझ में आ गई होगी और उम्मीद है ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा है। तो प्लीज़ लाइक जरूर कीजिएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में जरूर शेयर कीजिएगा ताकि वो भी हमारी इस फैमिली का हिस्सा बन सके और यहाँ से कुछ सीख सके। देखिए सीखना जरूरी है, नॉलेज रखना भी बहुत ज़रूरी है। और यदि आपके मन में कोई भी सवाल हो इस वीडियो से रिलेटेड तो नीचे कमेंट करके जरूर बताइए या फेसबुक या इंस्टाग्राम पे भी आप मुझे मैसेज कर सकते हो, उन सब की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो thank you so much watching this video. मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और नया लेकर के, कुछ और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा।
जय हिंद।